हेलो बच्चों, आज के हम इस सेशन में देखेंगे दसवीं क्लास का हिंदी का पेपर सन 2020 का। तो आपका यहाँ पे ये कोड दिया है 801 EMG और यहाँ पे 901 करके कुछ पेपर कोड है। शुरुआत में आपको समय तीन घंटे पंद्रह मिनट का मिलेगा और यहाँ पे फिफ्टीन मिनट आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए दिया जाएगा। चलिए मैं आप सभी को क्वेश्चन दिखा दे रहा हूँ, बारी बारी से आप क्वेश्चन को देख लीजिए और इसको आंसर को आप स्वयं सॉल्व कीजिएगा, क्योंकि बस ये केवल Question Paper ही है। तो चलिए क्वेश्चन को आप पढ़िए, मैं आपको क्वेश्चन को अच्छे से यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। आपका ये पहले कखा है ये। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे गा है, फिर घा दिया है, फिर अंगा। फिर यहाँ से क्वेश्चन नंबर टू स्टार्ट हो जा रहा है। यहाँ पे क ख ग तीन क्वेश्चन इस पेज में है, आपको यही सॉल्व करना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ से आ जाता है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, निम्नांकित गद्यांशों में से किसी एक के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पे आपको क और ख दिया जाएगा, जो कि आपको उनमें से किसी एक का ही आंसर लिखना है। इस पूरे गद्यांश को आपको पढ़ना है आसानी से। उसके बाद यहाँ पे तीन क्वेश्चन दिए हैं, उन्हीं को सॉल्व करना है। तो question one, question two, question three यहाँ पे आपको दिया है। एक एक क्वेश्चन पे दो दो नंबर आपको दिए जाएंगे। आप खा भी देख लीजिए। तो क और ख में से जो आपको अच्छे से आ रहा हो आप वही करिएगा, क्योंकि दोनों में से किसी एक को ही करना है। आपको क्वेश्चन में पहले ही दिशा निर्देश दे दिया गया है। फिर चलिए क्वेश्चन नंबर ख का इसमें देखते हैं कि वन टू थ्री रोमन अंकों में आपको तीन क्वेश्चन दिए गए हैं। तीनों क्वेश्चन दो दो नंबर के हैं, टोटल सिक्स नंबर का। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर स्टार्ट हो जा रहा है। तो यहाँ पे आपको ससंदर्भ सहित व्याख्या करना है काव्य सौंदर्य के सहित। टोटल सिक्स नंबर दिए जाएंगे। यहाँ भी क और ख है, जो कि इनमें से किसी एक को आपको करना है। फिर यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव से क और खा जाता है, जो कि आपको जीवन परिचय लिखना पड़ता है गद्य और पद्य से। तो यहाँ पे तीन तीन जीवन परिचय दिए गए हैं क्वेश्चन नंबर क और ख में, तो आपको तीन में से किसी एक को ही करना है। पहले के क में से तीनों में से किसी एक को करिए, आपको तीन नंबर दिए जाएंगे। फिर यहाँ भी ख में से तीनों में से किसी एक को करिए, आपको थ्री नंबर यहाँ भी दिए जाएंगे। फिर चलिए हम क्वेश्चन नंबर सिक्स को आपको दिखाते हैं कि क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या आता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में यही है, आप क्वेश्चन को देख लीजिए। अथवा करके है तो चाहे आप ऊपर वाला करिए चाहे नीचे वाला करिए, आपको फोर नंबर दिया जाएगा। आपके पास ऑप्शन रहता है, या तो आप पहला वाला करिए फिर दूसरा कर दीजिए। फिर यहाँ से क्वेश्चन नंबर सेवन आ गया है, देख ही लीजिए। आप क्वेश्चन को देखते चलिए, नोट करते चलिए। फिर यहाँ पे ख है, चलिए क्वेश्चन नंबर एट की तरफ बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एट से आपका व्याकरण आ जाता है हिंदी का, जो कि रस छंद अलंकार से है। तो आप देख लीजिए इसमें 2020 में कौन कौन से रस छंद अलंकार आए हुए थे। अथवा करके यहाँ पे है, चाहे आप उत्प्रेक्षा अलंकार करिए फिर उपमा अलंकार करिए, दोनों में से किसी एक का आपको करना है। फिर चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए यहाँ पे क्या है। ये थोड़ा जिसका Question Paper था वो थोड़ा यहाँ पे लिख दिए हैं, तो आप इसको देखिएगा मत, केवल यही आप देखिए। क्वेश्चन को आप पढ़ते चलिए। यहाँ भी ये, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो आप क्वेश्चन को नोट करते चलिए, फिर इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा, या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा स्केच हो गया था, यहाँ से घ स्टार्ट हो जा रहा है। फिर यहाँ से क्वेश्चन नंबर टेन कंप्लीट हो गया, क्वेश्चन नंबर इलेवन यहाँ से स्टार्ट है। यहाँ पे आपको निबंध लिखने के लिए आएगा सिक्स नंबर का, इन पांचों में से किसी एक सब्जेक्ट पर आपको लिखना होगा। फिर यहाँ से देखिए ट्वेल्व नंबर से आपको समझने वाली बात है कि आपके डिस्ट्रिक्ट में जो खंड काव्य है आप वही करिए। जैसे कि मैं सुल्तानपुर से बिलोंग करता हूँ, तो मेरे सुल्तानपुर में यहाँ पे क्या है, मेवाड़ मुकुट है Class-10th के लिए, मेवाड़ मुकुट, जो कि ये हमारा अंगा, अभी तो यहाँ पे क है, फिर देखिए ख में आया है, फिर ग में, फिर घ, फिर अंगा। तो सुल्तानपुर डिस्ट्रिक्ट के लिए यहाँ पे मेवाड़ मुकुट के प्रथम सर्ग अरावली, तो मेरे स्टेट में, तो मेरे डिस्ट्रिक्ट में यहाँ यही चलता है मेवाड़ मुकुट। फिर चलिए, फिर यहीं पे आपको वही का से झ तक के दिया गया है, तो जिसके जिससे डिस्ट्रिक्ट में जो होगा आप वही करिएगा, इनमें से आपको सभी नहीं करना है। तो आपको क्वेश्चन यहाँ पे एंड हुआ। आशा करता हूँ सभी को यह Question Paper बहुत ही अच्छा लगा होगा देखने में। तो thanks for watching this video, have a great day.